हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस क्लास में हम पढ़ने जा रहे हैं Division of Algebraic Expression अर्थात बीजीय व्यंजकों का भाग। Exercise 14.3 से Question no 5 है हमारे पास कि व्यंजकों के गुणनखंड कीजिए और भाग दीजिए। तो पहला वाला पार्ट है इसमें y square plus seven y plus ten, इसको डिवाइड करना है हमें y प्लस फाइव से। देखिए ये एक प्रकार की क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है। क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन ऐसी एक्सप्रेशन को कहते हैं जिसमें कि वेरिएबल या चर की मैक्सिमम पावर जो होती है टू होती है। यहाँ पर देखिए चर की मैक्सिमम पावर टू है, इसलिए इसको हम क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन कहते हैं। इसकी एक जनरल फॉर्म होती है a x square plus b x plus c. देखिए यहाँ पर इसको हल करने का एक तरीका है जिसको हम तीन चरणों में पूरा करेंगे। देखिए पहला है ए इंटू सी, अर्थात ए को हम सी से मल्टीप्लाई करें तो उसको ऐसे दो फैक्टर करने पड़ेंगे जिनका गुणनफल तो थर्ड वाले टर्म के बराबर अर्थात सी के बराबर में हो जाए, और यदि हम इनको जोड़ें अर्थात टू प्लस फाइव को यदि हम जोड़ें तो वो मिडिल टर्म के बराबर में आ जाए अर्थात सेवन हो जाए, सेवन वाई के बराबर। तो करके देखते हैं इसको। Y square plus two y plus five y plus ten. देखिए पद थे हमारे पास में पहले तीन, अब कितने पद हो गए हमारे पास चार। देखिए रिग्रुपिंग करने के लिए हमारे पास चार पदों का होना जरूरी है यहाँ पे, तो वो चार पद हमने बना दिए हैं। अब देखिए एक ग्रुप में रखेंगे हम y square plus two y को, दूसरे ग्रुप में रखेंगे हम फाइव वाई प्लस टेन को और डिवाइड कर देंगे वाई प्लस फाइव से। देखिए वाई स्क्वायर टू वाई में एक चीज़ कॉमन है, एक पद वाई, तो हमारे पास अंदर क्या बचेगा, वाई बचेगा। प्लस देखिए वाई को बाहर ले चुके हैं, टू रह गया हमारे पास, फाइव वाई और टेन में प्लस फाइव कॉमन, तो हमारे पास फिर से वाई प्लस टू अर्थात फाइव टू जा ten divide by y plus five. अब देखिए इनको अलग-अलग टर्मों को लिख लेते हैं, वाई प्लस फाइव और y plus two divide by y plus five.
देखिए y प्लस फाइव नीचे भी है और y प्लस फाइव ऊपर भी है, इसलिए ये दोनों क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। हमारे पास जो पद बचेगा वो बचेगा y प्लस टू। यही हमारा आंसर है। सेकंड पार्ट देखिए, m square minus fourteen m minus thirty two. देखिए इसमें भी सेम पहले वाले पार्ट की तरह ही करना है हमें इसमें। देखिए ए इंटू सी, अर्थात यहाँ पर a into c is equal to कितना है, थर्टी टू है। अब थर्टी टू को ऐसे दो पार्ट में डिवाइड करना है जिनका जो है सम फोर्टीन एम के बराबर, अर्थात फोर्टीन के बराबर पे हो जाए। तो इसके लिए हमें देखिए सिक्सटीन इंटू टू करेंगे तो थर्टी टू हो गए, और सिक्सटीन में यदि हम टू को ऐड करते हैं तो देखिए ऐड किस प्रकार से करना पड़ेगा कि हमें फोर्टीन मिल जाए। सिक्सटीन में से माइनस टू कम कर देंगे तो हमारे पास जो बचेगा, सॉरी माइनस के सिक्सटीन में से प्लस टू कम कर देंगे तो हमारे पास बचेगा माइनस फोर्टीन। तो इसको इसी प्रकार से हम कर देते हैं। देखिए m square minus sixteen m plus two m minus thirty two. देखिए पद हमारे पास तीन थे, अब पद हो चुके हैं हमारे पास में चार। एम प्लस टू से डिवाइड करेंगे इसको। देखिए रिग्रुप करने पर एम स्क्वायर माइनस सिक्सटीन एक ग्रुप में और two m minus thirty two एक ग्रुप में, divide by m plus two. देखिए एम स्क्वायर और एम में क्या कॉमन है, एम कॉमन है, एम माइनस सिक्सटीन। देखिए टू एम और थर्टी टू में टू कॉमन होगा तो हमारे पास बचेगा m minus sixteen. M minus sixteen यहाँ पर भी है और एम माइनस सिक्सटीन दूसरे पद में भी है, divide by m plus two. M plus two एक ब्रैकेट में और एम माइनस सिक्सटीन दूसरे ब्रैकेट में, डिवाइड कर देंगे एम प्लस टू से, तो एम प्लस टू से एम प्लस टू कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास बचेगा एम माइनस सिक्सटीन।
ये हमारा आंसर हो जाएगा। थर्ड पार्ट है five P square minus twenty five plus twenty. देखिए इसमें भी क्या करना है, यहाँ पर देखिए पहले हम एक कॉमन ले लेंगे। देखो फाइव के मल्टीपल में है फाइव, ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी, तो ये फाइव जो है इनका कॉमन हो जाएगा और छोटा हो जाएगा प्रश्न। P square minus five P, देखो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव प्लस फाइव फोर जा होता है twenty, divide by P minus one. अब देखिए हमारे पास में A into C, A into C वो कितना है, फोर है। फोर को ऐसे दो पार्ट में डिवाइड करना है जिसका सम जो है फाइव हो जाए। तो देखिए वन फोर जा फोर होता है हमारे पास, और फोर और वन को यदि हम ऐड करते हैं तो कितना होता है, फाइव होता है। अर्थात यदि हम माइनस वन और एक माइनस फोर ले लें यदि, तो ये कितने के बराबर में होगा, माइनस फाइव, अर्थात मिडिल टर्म के बराबर। तो आगे हम इसको किस प्रकार से करेंगे, देखिए five P square minus P, देखिए माइनस वन का मतलब minus P, minus four P plus four और divide by P minus one. अब देखिए इसकी रिग्रुपिंग करने पर five P square minus P एक ग्रुप में, minus four P plus four दूसरे ग्रुप में, और डिवाइड करेंगे इसको पी माइनस वन से। तो देखिए फाइव तो पहले है ही हमारे पास में, यहाँ पर क्या आना चाहिए हमारे पास में कॉमन दोनों में पी, तो अंदर हमारे पास बच जाएगा पी माइनस वन। पी से पी में डिवाइड करेंगे तो वन, देखिए माइनस फोर पी है तो फोर हम कॉमन ले लेते हैं, तो हमारे पास क्या बचेगा पी, और माइनस का साइन हो जाएगा प्लस का साइन किसमें चेंज हो जाएगा माइनस में, क्यों, क्योंकि बाहर से हमारे पास में माइनस का साइन है। तो फोर वन जा four divide by P minus one. तो यहाँ पर फाइव पी माइनस फोर एक ब्रैकेट में और पी माइनस वन दूसरे ब्रैकेट में, इसको डिवाइड कर देंगे हम पी माइनस वन से। तो देखिए पी माइनस वन से पी माइनस वन कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास बचेगा five P minus four. Thank you.